स्वागत है आपका। बहुत दोस्त की Queries थी ऐसी कि जो फार्मासिस्ट के रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है वो क्या रह, कैसे रहती है। जो फार्मेसी काउंसिल है उसमें डॉक्यूमेंट्स जमा करने के बाद जो है और उनका डॉक्यूमेंट्स जो है वेरिफिकेशन के लिए कब जाता है, कैसे जाता है, कौन कौन कहाँ कहाँ कौन सी जगह से वेरिफिकेशन कराना पड़ता है। इसके बाद आपको कब जाकर जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको काउंसिल में विजिट करना पड़ता है। तो इसी के बारे में देखिए बहुत लोगों की Queries आ रही थी, तो एक एक करके मैं आपको आंसर नहीं दे पाऊँगा, सो इसीलिए इसकी वीडियो को मैं बना देता हूँ। सो देखिए फार्मासिस्ट की रजिस्ट्रेशन होती है तो आप अपने सबसे पहले बी फार्म हो या डी फार्म हो, आप अपनी डॉक्यूमेंट्स को जो है बिहार स्टेट फार्मेसी काउंसिल में रजिस्ट्रेशन के लिए जो भी आपकी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है वो आप सबमिट करते हो। डॉक्यूमेंट्स आपको नहीं पता कि कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स जो है वो लगती है, तो मैंने इस पर पार्टिकुलर वीडियो बना रखा है, वहाँ से आप इसको देख लीजिएगा कि रजिस्ट्रेशन के लिए कौन कौन सी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स जो है वो आपको चाहिए होता है। जब आप सारी डॉक्यूमेंट्स को फार्मेसी काउंसिल में जमा करते हैं तो देखिए फार्मेसी काउंसिल जो है, अगर आप डिप्लोमा हो या फिर बैचलर हो तो आपको वो वेरीफाइड करता है कि आप जो है आपने जिस कॉलेज से फार्मेसी किया है वो वो मतलब वहाँ वो आपकी जितने भी डॉक्यूमेंट्स है सब ओरिजिनल है, फिर जेन्युइन है कि नहीं, इसी चीज़ के लिए वो कंफर्म करता है। या फिर आपने जो ट्रेनिंग पीरियड है वो कंप्लीट किया है कि नहीं, तो ये सब करने के लिए वो जो है आपको, अगर आप डिप्लोमा हो तो आपकी हॉस्पिटल से एक लेटर प्रोवाइड होता है। ये हॉस्पिटल में काउंसिल जो है हॉस्पिटल में आ, ऐसा लेटर इशू करता है कि मेरे फार्मेसी काउंसिल में आपके नाम लिखेगा और आ, ये स्टूडेंट जो हैं वो रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, क्या इन्होंने जो है आपके हॉस्पिटल में, जिस हॉस्पिटल से आपने किया होगा उस हॉस्पिटल में इन्होंने कंप्लीट जो है ट्रेनिंग अपना कंप्लीट किया है। तो फिर उसके आंसर में जो है जो आपका हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल जो है एक लेटर इशू करेगा उस और उसमें सारी चीज़ें आपकी मेंशन रहेगी और उसमें आपको बताएगा कि इन्होंने जो है ट्रेनिंग कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद आपको जो है आपकी डॉक्यूमेंट्स जो है आपके कॉलेज में भी वेरिफिकेशन के लिए जाता है, तो कॉलेज भी उधर से एक लेटर जारी करता है कि ये सारी चीज़ें सही है और सारी चीज़ें आपको जेन्युइन है। तो ऐसा कंफर्म हो जाने के बाद जो है फिर आपकी फार्मेसी काउंसिल जो है आपको आपकी डॉक्यूमेंटेशन को आगे बढ़ाता है। इसके बाद जब दोनों जगह से, जैसे डिप्लोमा वाला के लिए जो है हॉस्पिटल और जो कॉलेज है दोनों में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जाता है, वहाँ से अगर लेटर आ जाते हैं, या फिर बैचलर वाले के लिए भी जो है आपकी इंडस्ट्री जहाँ से आपने ट्रेनिंग कर रखा है वहाँ पे आपकी डॉक्यूमेंट्स जो है वेरिफिकेशन के लिए जाती है। इसके अलावा आपके कॉलेज में भी जाती है।
तो डॉक्यूमेंट जब इतना ये सब सारी प्रोसेस हो जाती है तो प्रोसेस आपकी जब उधर से लेटर आपकी आ जाती है फार्मेसी काउंसिल में, तो लेटर के आने के बाद आपको जो है फार्मेसी काउंसिल में अपने जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है उसके साथ आपको बुलाया जाता है। और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको देखने के बाद जो है आपको जब बुलाया जाएगा तो उस समय आपको आपकी जो है सारी चीज़ें डॉक्यूमेंट्स अगर सही पाई जाएगी तो फिर कुछ देर मतलब एक घंटा दो घंटा या फिर एक दिन दो दिन के बाद जो है आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा और आपकी रजिस्ट्रेशन जो है आपको प्रोवाइड कर जाए कर दी जाएगी। तो ये थी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया। ऐसे ही प्रक्रिया से सभी लोगों को गुजरना है और आपकी डॉक्यूमेंट्स जो है वेरिफिकेशन के लिए ज़रूर जाती है। तो कंसल्ट में ये रहें कि आपकी हॉस्पिटल और कॉलेज जो भी है जहाँ से आप पास आउट हो चुके हैं या फिर आपने जहाँ से ट्रेनिंग किया है तो वहाँ पे अगर लेटर जाता है तो कोशिश करो कि वहाँ से आप उस लेटर को जल्दी से रिटर्न फार्मेसी काउंसिल भेजा पाओ। तो ये थी इन्फॉर्मेशन जो आप रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया जो प्रोसेस के बारे में पूछ रहे थे कि कैसे आपकी जो है अप्लाई कर दी है तो उसके बाद कैसे आपकी रजिस्ट्रेशन जो है मिल पाएगी। तो पार्टिकुलर एक एक करके देखिए वीडियो मैं आपकी सवाल नहीं बता सकता, आंसर आपको नहीं दे सकता, इसीलिए मैं क्यू एंड ए सेशन रखता हूँ। लेकिन ये Queries थोड़ा ज़्यादा थी तो इसीलिए मैंने इस पर पार्टिकुलर वीडियो बना दिया है। तो ये थी आपकी अपडेट की जो भी आंसर आप चाह रहे थे, सो यही थी। इसके अलावा आपको और भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट में जरूर पूछें। इसके अलावा जो आर आर बी फार्मासिस्ट जो है, आर आर बी फार्मासिस्ट, इसके अलावा फार्मासिस्ट के प्रिपरेशन के जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर है आज से वो आप, आपको अपलोड होने लगेगी। आज से आर आर बी के फार्मासिस्ट की जो पिछले ईयर के पेपर्स है, जब भी जो फार्मासिस्ट की एग्ज़ाम हुई है उसको लेके, तो वो आज से आपको इस चैनल पर देखने को मिलेगी। सो चैनल पर ज़रूर जुड़े और अगर आप कोई भी वैकेंसीज की अप्लाई वैकेंसीज के लिए आप वेट कर रहे हो फार्मासिस्ट के वैकेंसीज के लिए या फिर बिहार स्टेट फार्मेसी काउंसिल के अपडेट के लिए, तो इस चैनल पर बने रहें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को सपोर्ट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।